Hello Dosto, iss video mein hum Polity के एक बहुत ही इंटरेस्टिंग प्रश्न पर डिस्कस करेंगे। यह प्रश्न एग्जाम की दृष्टि से काफ़ी अच्छा है, साथ ही साथ इसकी व्याख्या भी देखेंगे और यह प्रश्न samvidhan sabha से संबंधित है। चलिए शुरू करते हैं। प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, samvidhan sabha के प्रथम अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद बने थे। दूसरा, उद्देश्य प्रस्ताव पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा प्रस्तुत किया गया था। तीसरा, samvidhan sabha में सभी समुदायों को पर्याप्त प्रतिनिधित्व प्रदान किया गया था। उपयुक्त कथनों में से कौन सा या से सही है? यहाँ है आपके ऑप्शंस हैं केवल एक और दो दोनों, केवल दो और तीन दोनों, केवल एक और तीन दोनों, या फिर एक दो और तीन तीनों। इसका सही जवाब ऑप्शन बी है, यानी दूसरा और तीसरा दोनों कथन सही है, पहला गलत है। आइए देख लेते हैं इसकी व्याख्या। देखिए, samvidhan sabha की पहली बैठक हुई थी 9 दिसंबर 1946 को। इस बैठक में डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को अस्थायी अध्यक्ष चुन लिया गया था, यानी कि samvidhan sabha के पहले अध्यक्ष डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा थे, न कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, इसलिए पहला कथन गलत हो जाता है। samvidhan sabha की दूसरी बैठक होती है 11 दिसंबर 1946 को, जिसमें डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को samvidhan sabha का स्थायी अध्यक्ष चुन लिया जाता है। देखिए, अगर आपसे पूछा जाए samvidhan sabha का प्रथम अध्यक्ष कौन था, तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद नहीं बल्कि डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा थे। और samvidhan sabha के प्रथम स्थायी अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। samvidhan sabha अपना काम कैसे करती थी? samvidhan sabha ने अपने काम को करने के लिए कुछ समितियां बना रखी थी। आठ बड़ी समितियां थी और छोटी-छोटी समितियां थी जिनके माध्यम से वो अपना काम करती थी। samvidhan sabha में उद्देश्य प्रस्ताव प्रस्तुत किया गया था पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा 13 दिसंबर 1946 को, और इसको स्वीकार किया गया 22 जनवरी 1947 को। और यही उद्देश्य प्रस्ताव आगे चलकर हमारे संविधान की प्रस्तावना का आधार बनता है। हमारे हमारे संविधान की प्रस्तावना जिसको उद्देशिका के नाम से भी जाना जाता है, उसका आधार यही उद्देश्य प्रस्ताव है जिसको पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा रखा गया था। samvidhan sabha में सभी समुदायों को उचित प्रतिनिधित्व प्रदान किया गया है, चाहे वो हिंदू, मुस्लिम, सिख, पारसी हों या फिर आंग्ला भारतीय, भारतीय ईसाई, अनुसूचित जाति, महिलाएं, जनजाति, कोई भी क्यों ना हो, सभी को उचित प्रतिनिधित्व दिया गया था। samvidhan sabha में 15 महिलाएं थीं और 28 अनुसूचित जाति के सदस्य शामिल थे। आप तो जानते ही हैं, samvidhan sabha को कैबिनेट मिशन की संस्तुतियों के आधार पर इस्टेब्लिश किया था। इसमें उस समय कुल सदस्य संख्या तीन सौ नवासी थी और जब भारत का सेपरेशन हुआ था, भारत और पाकिस्तान अलग-अलग दो देश बने थे, उस समय इसकी सदस्य संख्या 299 रह गई थी। 26 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को जब samvidhan sabha ने अपना संविधान बना लिया था, जो कि samvidhan sabha की अंतिम बैठक भी थी, उस समय दो सौ चौरासी सदस्य ही उपस्थित थे और इन दो सौ चौरासी सदस्यों ने भारतीय संविधान पर हस्ताक्षर किए थे। दोस्तों, अगर आपने इस प्रश्न से कुछ सीखा है, इस वीडियो से कुछ सीखा है, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ अभी सब्सक्राइब करें।